विपक्स के सभी साथियों ने सुझावपी दिये और अपनी बात रखी मैं भी अपनी बात रखना चाहता हूँ कोरोना मावारी के उपरा लगाए गए लागडाउन के कारण देश के आरतिक स्थिति कमजोर हो गई इन करोड़ों लोगों का रोजगार चले गया और आज की जो ये डिवेट है ये आरतिक स्थितिकी पे ही रखी गई है मैं मेरे सुझाव देना चाहूंगा डाइरेक्ट अभी सभावतिम हो दे बता रहे थे कि आप सुझाव दे और मेरा सुझाव ये है कि सभी इस वैश्व कोरोना कोविड नाइनटी को देखते हुए विदान सभा के मानने मंत्री सभी मानने सदस्यों को कम से कम कम से कम ज़्यादा तो कोई दे सकता है लेकिन कम से कम एक दिन का वेतन साहिता देने की देनी चाहिए इसमें सब सहमत ही है एक दिन का पहले तो एक मिने का दे दिया आब बता रहूं मैं आर्थिकिस्तिति के लिए आप अपनी बात कहे है हाँ ना कराने जिरुत्री, आपको अपनी बात कहे है आप, नहीं देने के लिए तयार है सब प्लीज, प्लीज, ठेजह करे बिराजी और और मैं ये भी कहना चाहूंगा कि बारत सरकार को इस महामारी के उपरान जो डीजल पेट्रोल के दाम बढ़ाएं हैं ओ ये के कोरोना तो आया है लेकिन आरतिक इस्तिती से रूप में जनता को मानने के लिए जो डीजल पेट्रोल के दाम आस्वान में चड़े अभी सबी जो विपक्स के सरसे बैटे हैं मैं उनको कहना चाहूंगा कि बारत सरकार को इस डीजल पेट्रोल के दाम अगर गठाएंगे तो इस देश की इस्तिती सुद्रेगी जो गरीब लोग हैं जो गरीब जनता है उसका भला होगा आप लोग विपक्स की बुराई कर रहे हैं आप मुक्य मंतरी जी की बुराई कर मैं कहना चाहूंगा कि राजस्तान ने कि मुक्य मंतरी ने जो काम किया है पुरा देश और देश के प्रदान मंतरी ने उनको सराया है आपके बुरा बताने इतना बुरा होगा लेकिन जनता जान रही है राजस्तान की जो जनता है वो आदर ने मुक्य मंतरिया सो गहलो जी क जिस परकार उन्होंने लोकडाउन में काम किया और आप सब लोग उनने भी किया हमने भी किया और पुरी जो कई ऐसी संस्ताइऑं और एजनसिय हैं उन्होंने इस लोकडाउन के माध्यम के जो काम किया वो एक सरानिय है हमारा राजस्थान में फिर भी और राज्यों से जिस परकार से ये कोरोना बढ़ रहा है हमारे कम है और इसकी सही होने की जो इस्तितिय हो भी अच्छी दिखवरी है मैं इसे माध्यम से ये भी कहना चाहूंगा कि जो नरेगा गावों में जो इस्तितियां कमजोर हो गई लोगों की रोजगार चले गई करोडों लोगों के रोजगार चले गए उस इस्थिति में जो गाओं में नरेगा में जो मजदूरी काम कर रहे हैं अभी हमारे मानने सद्ध से सकुंतला जी ने कहा कि उनकी मजदूरी बढ़नी चाहिए निस्थित रूप से कि अगर नरेगा की मजदूरी बढ़ेगी तो गाओं में पैसे आएंगे उन लोगों की स्थिति की सुधार होगा मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा लेकिन आप लोगों को मैं एक कहना चाहूंगा कि जो बारस सरकार जो राजस्तान के जो बचेवे पैसे हैं उनको भी अगर दे देगी तो यहां राजस्तान की स्थिति सही हो जाएगी आप से निवेदन है कि आप जी एस्टी के पैसे के लिए कह रहेते हैं तो जी एस्टी कोई बारस सरकार के तोड़ी है हमारे अक्के पैसे दे रही है उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो मैं ज्यादा कुछ नहीं कहते हुए धन्यवाद देना चाहता हूँ और इस COVID-19 जो कोरोना है इससे बचने के लिए हम सब एक जूट है आदरने मुक्यमंत्री जी जिस परकार जी कल राजीव गांदी जी के जनम दिन पर जो हिंद्रा रसोई के नाम से जो पूरे राजस्तान में एक बहुत बड़ा काम किया है क्योंकि जो गरीब लोग है उनको सस्था बोजन ये पहली बार ऐसा पूरा पोरे देश में पहली बार पूरे देश में पहली बार पूरे पहली बार समान से समान जतर बैठ utilizz कराने का क्या है तो साधरने मुक्यमंत्री जी ने इंद्रा रसोई के नाम से किया है और आपको मानना पड़ेगा बहुत बहुत धन्यवाद जाइन